ये गाईज, वेलकम टो ने दो कंप्यूटर ग्राफिक्स टूटोरियल दोस्तों शुरू करने से पहले मैं आपको तीन चीज़े बताना चाता हूँ सबसे पहली चीज, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले चीज है, सबस्क्राइब कीजिए, नीचे लाल कलर का सबस्क्राइब बटन है, दबा दीजिए एकदम फ्री है, और जब भी मैं एक नया वीडियो अपलोड करूँगा, आपको नोटिफिकिशन भी मिल जाएगा तो इसमें आपका इफायदा है, दूसरी बात, अगर आपको ये वीडियो कम्प्लीटली समझना है, तो आप ये वीडियो पूरा देखिए बीच में छोड़ देंगे, तो आपको समझ में नहीं आएगा, और वैसे भी मैं बहुत छोटी वीडियो बनाता हूँ, ज्यादा लंबी वीडियो बनाता नहीं हूँ, क्योंकि मुझे पता है, लास्ट मॉमेंट पे जो रिवीजन करना होता है, उसके लिए आपको ज्याद इसके उपर अल्रेडी इंग्लिश में एक वीडियो बनाया हूँ, जिन लोगों को इंग्लिश का वीडियो समझ में नहीं आया, उन लोगों के लिए मैं हिंदी में वीडियो बना रहा हूँ, तो हम सबसे पहले देखेंगे कि फ्लरडफिल अल्गॉर्थम का बेसिक कॉंसे इसका मतलब क्या है, कि फ्लरडफिल अल्गॉर्थम उन केसिस में यूसफुल होता है, जहाँ पे हमार जो पॉलिगॉन रहता है, या फिर अब्जेक्ट रहता है, उसकी एक कलर की बाउंडरी नहीं, बलकि अलग-अलग कलर की बाउंडरी होती है, ठीक है, तो लेकिन फ्लरडफिलिंग कलर, ति यू encountered a specific boundary कलर, इसका मतलब यह है, कि जैसे हम हमारे boundary fill algorithm में, till boundary color हम encounter नहीं करते हैं, तब तक हम color भरते जाते है लेकिन flood fill में हम क्या करते है कि जो अंदर का interior pixel का जो color है उसको हम check करते है कि अगर वो उस color का है default color का है तो हम उसको replace कर देते हैं ना कि हम wait करते हैं कि हमें boundary color का pixel मिल जाए ठीक है तीसरी बात it is used in bucket fill tool of paint program to fill connected similarly colored areas with different color तो इसका मतलब यह है कि जो हम paint brush use करते है microsoft word का या फिर microsoft का तो उसमें जो paint bucket जो option रहता है जिससे हम object के अंदर color बरते है तो उसके अंदर यह flood fill algorithm use होता है तो यह हो गया हमारा basic concept flood fill algorithm का अभी देखेंगे algorithm क्या है तो flood fill algorithm का यह algorithm है तो सबसे पहले हम node target color और replacement color इनको define करते हैं ठीक है तो if target color is equal to replacement color return इसका मतलब यह है कि जो आपका जो target color है वो अगर replacement color का already है मतलब let's say आपका जो एक circle है आपके पास ठीक है और circle के अंदर के जो pixel से वो अगर green color के है और आपको उसको red color का बनाना है तो अगर अंदर का कोई pixel already red color का है तो आप return कर जाते हैं मतलब आप कोई action लेते नहीं directly हमारे algorithm से बाहर निकल गया थे ठीक है अगर color जो node का color है वो target color से match नहीं करता है यानि कि जो default color हमारे जो था वो green था और अंदर का pixel जो है let's say वो blue color का है तो हम क्या करते है हम कोई action लेते नहीं है हम return कर जाते ठीक है और तीसरा point है अगर यह दोनों condition true नहीं है तो तीसरी condition क्या होगी कि अंदर का जो color है वो default color या फिर target color ही रहेगा तो हम क्या करते है कि set the color of the node to replacement color मतलब हम अंदर का जो original pixel का color है उसको replacement color से भर देते है और ऐसे हम steps perform करते है यह four connected method का algorithm है तो ऐसे हम steps perform करते है और चार pixels को कौन से चार pixel एक pixel जो आपके original जा फिर starting pixel के south में है यानि कि उसके नीचे है दूसरा pixel जो north में है यानि कि आपके original pixel के ऊपर है तीसरा pixel जो west में है मतलब left hand side में है और चौता pixel जो east में है यानि कि right hand side में है तो उन चारो pixels में भी हम color replace कर देते है विद हमारा replacement color ठीक है तो जब मैं एक example लोगा तो आपको समझ में आएगा मैं यह क्या बता रहा हूँ ठीक है तो इसमें methods of implementation मतलब किस तरीके से इसको implement कर सकते है दो method रहती है एक है four connected pixel दूसरी है eight connected pixel या फिर eight connected pixel ठीक है तो four connected pixel तो मैंने आपको अल्रेड़ी बता दिये example के साथ आभी बता देता हूँ तो four connected pixel में क्या होता है कि आप चार adjacent pixels को चेक करते है एक जो north में है दूसरा जो south में है तीसरा जो west में है और चौता जो east में है मतलब जो उपर नीचे दाए बाए जो है उन pixels को आप चेक करते है उनको replace करते है with replacement color तो you fill the area with four connected pixel by the following steps तो इसमें ये steps आ जाती है step one आप initialize करते है चार values को एक है x and y coordinate जो आपके current pixel जहां से आप शुरुबात करते है उसका ठीक है दूसरी value जो आती है वो है fill color fill color का मतलब जो आपको नया color fill करना है वो और चौती value जो है वो है default color मतलब अंदर की pixel का जो color है वो आपको जो check करना है वो है default color x and y क्या है coordinate position जहां से आप initial interior pixel से start करते है वो और अभी क्या करेंगे अगर अंदर के node का color default color से match नहीं होता है यानि कि जो default color जो अंदर के pixel का होना चाहिए अगर उससे match नहीं होता है तो आप algorithm से बहार आ जाते है तीसरी चीज़ आप क्या करते है कि अंदर का जो node है जहां से आप start करते है जहां से आप start करते है उसका color change कर देते है replacement color से या फिर fill color से ठीक है चौतिस step अगर वो south का जो pixel है अगर उसका color भी replacement color से बरना है तो उसके लिए भी आप चेक करते कि वो color default color का है कि नहीं वैसे आप चेक करते है नौर्थ वाले pixel के लिए east वाले pixel के लिए और west वाले pixel मतलब top, right, left, bottom हर pixel के लिए जो चारो connected है उसके वह आप चेक करते कि default color का है कि नहीं अगर डिफाल color का है तो आप उसको replacement color से या फिर fill color से replace कर देते और at the end आप exit कर देते तो यह हो गया for connected method यह कैसे काम करते हैं यहाँ पर एक example में आप देख सकते हैं ठीक है तो हम शुरुआती यह initial pixel ले देते हैं इसको replace कर देते है white वाले को बाद में top वाले को check करते है white है हाँ replace white है replace तो यह हो गया आपका top यानि की north यह हो गया आपका south यानि की bottom यह हो गया आपका west यानि की left और यह हो गया आपका east यानि की right तो यह चारो connected जो pixels है आपके original pixels के तो उसको हर pixel को आप check करते है कि वो default color याने कि इस case में जो है white color का है कि ने अगर white color का है तो आप क्या करते है उसको change करते है आपके replacement color याने fill color से वैसे ही यहाँ पे तो यह जो आप देख सकते है यह paint bucket का यह उसके है मैंने यहाँ पे tool वैसे ही आप इसमें fill कर सकते है तो problem क्या आता है लेकिन four connected method दो methods क्यों है four connected और eight connected आप यहाँ पे देख सकते है कि यह जो अंदर का पूरा region है ओके अलग-अलग boundaries है बराबर red है green है purple है ठीक है तो यह तीन अलग-अलग color की boundaries है और अंदर का पूरा region जो था वो white color का था लेकिन क्या पूरा का पूरा अंदर का white color का region जो है वो fill हो गया है नहीं यहाँ पे और चार pixel बाकिये जो इनको fill नहीं किया है तो यह problem आ जाता है इसमें क्या होता है सिर्फ उन्हीं pixels को connect किया जाते है आपके south में, north में, east में और west में, बाकी की pixels को चेक यह नहीं किया जाता, तो उसके लिए क्या किया गया, नहीं method implement की उसको कहते है 8 connected pixel 8 connected pixel, 4 connected pixel की तरह यह काम करती है, सिर्फ इसमें एक ही extra होता है कि आप जो north east south east, south west north west, वो जो 4 pixels है उनको भी आप check करते है तो आप देख सकते हैं, यहाँ पे कि यह problem solve करने के लिए हमने क्या किया, कि सबसे पहले तो 4 connected pixel की method की तरह है, हमने यहाँ पे भी implement कर दिया ठीक है, पहले middle वाला भर दिया बात में, north, south, west east, यह तो हो गए, अभी हम उसके adjacent, east pixel के adjacent में, जो है वो है हमारा यह, let's say यह है north और यह है west, तो यह हो गया, north west भी हम check कर दे, बात में यह है हमारा east और यह हमारा north तो north east भी check करते है वैसे ही हम यहाँ पे check करते है south east और यह है south west तो हम जो 8 connected pixel है आप देख सकते, 1, 2, 3 4, 5, 6, 7 और 8, यह जो 8 connected pixel है, इस current pixel के उन सभी pixels को हम check करते है और अगर वो default color के यानि कि white color की हमारे case में white color के है, तो हम उसे replace कर देते है, हमारे fill color है यानि कि हमारे case में वो है blue color ठीक है, इससे कोई भी pixel empty या फिर unfilled नहीं रह जाता है तो यह होगी 8 connected और 4 connected method, दोस्तों अगर आपको कोई भी doubt है नीचे comment section में पूछे यह flood field algorithm का एक proper explanation है जो मुझे मिला, मैंने जितने आसानी से होज़कता है, उतने आसानी से समझाने की कोशिश की, अगर आपको पसंद आए, तो like कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और भूलिये मत, सब्सक्राइब कीजिए, थैंक यू